Hello and very good evening to all of you. मैं कुणाल आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे लर्निंग प्लेटफॉर्म Kunal's Inspiring पे। तो जैसा कि हम आजकल देख पा रहे हैं पूरे देश में क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा है किस चीज़ का, किसान विधेयकों का। दरअसल अभी जो मानसून सत्र लगाया था सरकार ने, तो उस सरकार उस संसद के मानसून सत्र के अंदर सरकार ने तीन KISAN VIDHEYAK पेश किए थे। कहीं ना कहीं विपक्ष ने पहले से ही अपना रवैया साफ कर रखा था कि हम इन किसान विधेयकों का पूरी तरह से विरोध ही करेंगे। तो लेकिन संपूर्ण विरोध के बावजूद भी संसद के अंदर वह तीनों ही विधेयक पारित, वह तीनों ही विधेयक पेश किए गए और बाद में वह पारित भी हो गए। और केवल इतना ही नहीं, तमाम दलों की, तमाम सरकारों की सिफारिश के बावजूद अब राष्ट्रपति से भी उन विधेयकों को स्वीकृति मिल गई है। तो ऐसी स्थिति में वह विधेयक तो अधिनियम बन गए हैं, पर हमारे लिए जानना यह जरूरी है कि पूरे देश में इतने बड़े स्तर पर विरोध हो क्यों रहा है। पंजाब में तो पूरी तरह से इन्होंने रेल ही जाम कर रखी है, रेल रोको अभियान चल रहा है पूरा का पूरा, और जो आम जनता है, जो किसान है, वह पूरी तरह से रेलवे लाइंस पे आके बैठे हुए हैं और वह किसी भी तरह से वहां से रेलों को चलने नहीं दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यह विरोध पूरी तरह से जो रुख है इसका वह बढ़ता जा रहा है, अपना विस्तारित रुख अपना रहा है और बहुत बड़े पैमाने पर अब यह फैलता जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में हमारे लिए यह समझना जरूरी है कि इस इन परिस्थितियों के अंदर सरकार ने जब यह विधेयक पेश किए थे तो सरकार ने किन विधेयकों को पेश कर, इन विधेयकों को पेश करते समय क्या-क्या तर्क दिए थे। वही जो हमारे देश के प्रधानमंत्री है उनके लगातार विचार आ रहे हैं, तो उनके विचारों को भी जानना जरूरी है कि वह इन विधेयकों के संदर्भ में कौन-कौन से विचार दे रहे हैं। वहीं जहां विरोध हो रहा है तो ऐसी स्थिति में हमारे लिए यह भी जानना जरूरी है कि जो किसान है वह विरोध कर रहे हैं तो उनके विरोध के तर्क क्या-क्या हैं, वह किन आधारों पर अपना विरोध कर रहे हैं और अपने विषयों को सब सरकार के समक्ष रख रहे हैं। तो आज की क्लास के अंदर हम इन्हीं महत्वपूर्ण विषयों पर बात करने वाले हैं और अगर आप भी जानना चाहते हैं कि विवाद का विषय क्या है तो ऐसी स्थिति में बने रहिए इस वीडियो के साथ और यह वीडियो अंत तक जरूर देखें। तो दरअसल क्या हुआ था, जब मानसून सत्र लगाया गया था तो ऐसी स्थिति में तीन विधेयक रखे गए थे संसद के अंदर। जो पहला विधेयक है यह है किसान उपज के बारे में था, तो उसका जो नाम था वह है किसान उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन व सुविधा विधेयक 2020। ठीक है, तो इस विधेयक से कहीं ना कहीं हमें यह पता लग रहा होगा कि किसान की उपज के बारे में बात कर रहे हैं। उपज के क्या करना है, उपज के व्यापार और वाणिज्य को लेकर के इस विधेयक के अंदर बात की गई है। किस प्रकार की बात की गई, संवर्धन किया गया है इनके व्यापार के तरीकों में, वाणिज्य के तरीकों में, और ताकि किसान और अधिक सुविधा के साथ इन फसलों को बेच सके, उपज को बेच सके, तो उस प्रकार के कुछ प्रावधान जो है वह प्रावधान इस वाले विधेयक में किए गए हैं। वहीं जो दूसरा विधेयक है वह समझ लेते हैं, उसका नाम है किसान, यानी KISAN VIDHEYAK है तो किसान संबंधित है, किसान सशक्तिकरण और संरक्षण। यह जब सरकार ने यह विधेयक पेश किया था तो बताया था कि यह विधेयक खास तौर पे छोटे किसानों से संबंध रखता है। कहीं ना कहीं क्या होता है कि प्रतिस्पर्धा में छोटे किसान पिछड़ जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं सरकार इस विधेयक को ला करके यह प्रूव करना चाहती है कि छोटे किसान जो है वह प्रतिस्पर्धा में ना पिछड़े, अर्थव्यवस्था में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे और वह भी अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अंदर, राष्ट्रीय बाजार के अंदर खुद उतरे और अपनी भागीदारी सुनिश्चित करे। तो उस प्रकार को लेकर यह बात की गई है। तो किसानों के सशक्तिकरण और संरक्षण को लेकर के विधेयक में बात की गई है। साथ ही साथ मूल्य आश्वासन अनुबंध और कृषि सेवाओं को लेकर के बात की गई है। मूल्य आश्वासन के रूप में हम समझते हैं मुख्य रूप से एमएसपी, मिनिमम सेलिंग प्राइस, ठीक है। और इसके अलावा एक तीसरा विधेयक और था, यह आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020 है। सबसे पहले यह इस विधेयक को अप्रैल में अध्यादेश के रूप में पेश किया गया था। अध्यादेश के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं, अब भी बता देता हूं आपको कि अध्यादेश क्या होता है। जब कभी भी संसद के द्वारा कोई कानून बनाना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, और लेकिन ऐसी स्थिति में संसद का सत्र नहीं चल रहा होता, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति के द्वारा उस कानून को लागू कर दिया जाता है, लेकिन वह जो कानून होता है वह अध्यादेश के रूप में लागू होता है। जब संसद का सत्र लगता है तो ऐसी स्थिति में उसे संसद में पास होना जरूरी होता है, तो इसको अध्यादेश के रूप में पास किया गया। साथ ही साथ यह जो आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक लाया गया था, इसके तहत आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के अंदर संशोधन किया गया है। सबसे पहले जो आवश्यक वस्तु अधिनियम था वह सन 1955 में तैयार किया गया था, और अब ऐसा है कि जरूरत पड़ी है बहुत ज़्यादा कोरोना पैंडेमिक की वजह से, तो उसमें संशोधन किया गया था, अध्यादेश के रूप में यह लाया गया था। तो यह वह तीनों विधेयक हैं जो वर्तमान में बहुत बड़ा विषय बने हुए हैं और किसान लगातार इन तीनों ही विधेयकों के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं। किसानों की मांग है कि सरकार इन विधेयकों को वापस ले ले। वहीं जहां बहुत सारे किसानों ने और जो राज्य सरकार है उन्होंने प्रयास किया था कि राष्ट्रपति इस विधेयक को अपनी स्वीकृति ना दे, परंतु फिर भी राष्ट्रपति के द्वारा स्वीकृति दे दी गई है, तो यह अधिनियम बन गए हैं। वहां अब किसानों के पास और राज्य सरकारों के पास जो ऑप्शन बना हुआ है वह क्या है, विरोध करना। तो विरोध कैसे कर रहे हैं, अब यह रेल रोको अभियान चला रहे हैं, ट्रैफिक जाम कर रहे हैं और अलग-अलग तरह से इस प्रकार से प्रदर्शन कर सकते हैं, उस प्रकार से प्रदर्शन ये लोग कर रहे हैं। पंजाब में खैर वर्तमान स्थिति देखें तो एक बड़े पैमाने पर यह विरोध चल रहा है। तो अब आगे हम यह, अब तो हमें यह पता लग गया कि कौन-कौन से विधेयक पेश हुए थे जिनको लेकर के विरोध हो रहा है, लेकिन इन विधेयकों के अंदर बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें की गई थी। वहीं एक और सरकार ने अपने तर्क दिए हैं, तो दूसरी ओर कहीं ना कहीं किसानों के अपने अलग तर्क हैं, ठीक है ना। तो सरकार के अपने अलग तर्क है और किसानों के अपने अलग तर्क हैं। जहां किसो किसान, जहां जो सरकार है वह एक और किसानों को यह आश्वासन दे रही है कि किसानों के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है, सकारात्मक है और व्यापकता अधिक मिलेगी। वहीं किसान बता रहे हैं कि आने वाले समय में पूरी की पूरी जो खेती प्रणाली है पूरी तरह से नष्ट हो जाएगी जिस प्रकार के विधेयक लाए गए हैं। तो बहुत सारे जो विषय हैं जिनको वजह से पूरे देश में विरोध चल रहा है, तो आज की क्लास में हम उन विषयों को समझेंगे। साथ ही साथ इन विषयों को समझने के साथ ही साथ हम यह समझेंगे कि इन पॉइंट्स पे गवर्नमेंट ने अपने क्या तर्क दिए हैं और किसान अपने क्या तर्क दे रहे हैं, और यह समझेंगे कि कहाँ कहाँ पर किस प्रकार से मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है या वास्तव में व्यवस्था इस प्रकार की ही है, ठीक है ना। तो हम जानेंगे कि सरकार क्या कह रही है और किसान क्या कह रहे हैं। सबसे पहले मुख्य बात चल रही है इसके अंदर, वो लेकर चल रही है APMC को। देखो APMC क्या होता है, APMC होता है एग्रीकल्चर मार्केट प्रोड्यूस सिस्टम।
ठीक है, यह सिस्टम क्या होता है, मैं एग्री प्रोड्यूस कमेटी होती है। अब ये कमेटी किस प्रकार से होती है, मैं समझाता हूँ आपको ये सिस्टम किस प्रकार से होता है। देखो क्या होता है, भारत के अंदर द्विस्तरीय द्विस्तरीय सरकार होती है। एक स्टेट गवर्नमेंट पर अपनी अलग गवर्नमेंट होती है और सेंट्रल लेवल पर अपनी अलग गवर्नमेंट होती है। तो जो APMC होता है यह है ना स्टेट गवर्नमेंट के तहत होता है। ठीक है, अब स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे क्या करती है, स्टेट गवर्नमेंट APMC का गठन करती है, कमेटी बना देती है। फिर यह कमेटी क्या करती है, यह कमेटी बहुत सारे फैसले लेती है। जैसे कि फैसले किस प्रकार से होते हैं, ठीक है, एम एमएसपी होता है, ठीक है ना, मिनिमम सेलिंग प्राइस, ठीक है, मिनिमम सेलिंग प्राइस का निर्धारण करना हुआ, अपने राज्यों के अंदर मंडियों का गठन करना हुआ, ठीक है, साथ ही साथ उन मंडियों के अंदर क्या होता है, बहुत सारे व्यापारी होते हैं, यानी जो किसानों से फसल खरीदते हैं, तो उन लोगों के लिए क्या होता है, उन लोगों को लाइसेंस प्रोवाइड किया जाता है। तो इस प्रकार के महत्वपूर्ण जो फैसले होते हैं, यह फैसले कौन लेता है, APMC के तहत राज्य सरकारें लेती हैं। साथ ही साथ क्या होता है कि फसलों की कीमत क्या रहने वाली है, किस प्रकार से फसलें बिकेंगी, और साथ ही साथ क्या होता है, जब किसान इन बाजारों में, इन मंडियों में अपनी फसलें बेचने आते हैं, तो ऐसी स्थिति में उनके ऊपर कुछ शुल्क लगाए जाते हैं, कुछ उपकर लगाए जाते हैं, तो उन सभी का निर्धारण भी राज्य सरकारें ही करती है। राज्य सरकार को काफ़ी सारी आय इन मंडियों से भी प्राप्त होती है। तो अब APMC विवाद का बहुत बड़ा विषय बना हुआ है। विवाद का विषय कैसे समझते हैं? APMC में जब अब तक क्या है कि देखो किसान क्या है, किसान बहुत ज़्यादा पिछड़े हैं देश के अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं जो पूरी अर्थव्यवस्था है वह किसानों के द्वारा ही संचालित की जाती है। अब सर यहाँ समझते हैं कि सरकार क्या दलील दे रही है, उसके समझेंगे किसानों क्या दलील है। तो APMC के तहत क्या था, APMC के तहत किसानों को एक छोटे क्षेत्र का बाजार मिलता था। यानी कि क्या होता था कि स्टेट गवर्नमेंट के तहत आ रहा है तो स्टेट गवर्नमेंट क्या करती थी, अपने राज्य के किसानों को यहाँ बुलाती थी कि देखो ये आपका बाजार है, आप यहाँ आओ, अपने अपना जो आपको उपज है, अपनी उपज आप यहाँ पर आकर के बेचो। साथ ही साथ किसान क्या करती थी, किसान बहुत सारे व्यापारियों को लाइसेंस प्रोवाइड करती थी, लाइसेंस प्रोवाइड करती थी व्यापारियों को, और इनसे कहती थी कि आप में जिस भी व्यक्ति के पास लाइसेंस होगा केवल वह व्यक्ति ही इस बाजार में आ सकता है और फसलें खरीद सकता है। इस प्रकार के अधिकार यहाँ दिए गए थे। यानी कि यहाँ पर फसलें कौन बेच रहा है, किसान बेच रहा है, फसल खरीद कौन रहा है, फसल खरीद रहे हैं लाइसेंस वाले व्यापारी। अब यहाँ पर क्या था कि भाई यहाँ पर सब चीजें फिक्स थी, क्योंकि सब चीजें किसके अंदर आ रही है, स्टेट गवर्नमेंट के तहत आ रही है। तो स्टेट गवर्नमेंट क्या करती थी, किसानों से एक शुल्क वसूला करती थी जो इनकी उपज के ऊपर लगाया जाता था, जिससे कहीं ना कहीं राज्य सरकारों को राजस्व प्राप्त होता था। साथ ही साथ पूरी की पूरी व्यवस्था राज्य सरकार के तहत चल रही है, ठीक है। और सामान कौन खरीद रहा है, लाइसेंस व्यापारी खरीद रहा है। लाइसेंस व्यापारी कौन थे, मुख्यतः वह उसी राज्य के व्यापारी हुआ करते थे जो यहाँ से आकर के फसलें खरीदा करते थे। तो किसानों के लिए क्या था कि यहाँ पे छोटा बाजार था और लिमिटेड लोगों तक ही वह फसलें बेच सकते थे, और जो एमएसपी निर्धारित था सब राज्यों में अमूमन अलग अलग भी होता है और उनके ऊपर जो कर लगते हैं वह भी अलग अलग लगते हैं। तो ऐसी स्थिति में सरकार क्या कह रही है, सरकार कह रही है कि किसानों को इस विधेयकों के तहत एक व्यापक व्यापक दायरा मिल रहा है। व्यापक दायरा कैसे मिल रहा है, पूरे देश के अंदर अब एक, एक देश एक बाजार प्रणाली लागू कर दी गई है। यानी कि अब किसान जो है वह किसी भी राज्य का हो, ये सब चीजें मैटर नहीं करती है। आप किसी भी राज्य के किसान हो, लेकिन आप ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी अपनी फसल जाकर के बेच सकते हो, आपको उस प्रकार की पूरी की पूरी छूट है। तो सरकार कह रही है कि आप पूरे देश में कहीं ना कहीं कहीं भी जाकर फसल बेच सकते हो। तो इससे किसानों का जो बाजार है वो बहुत ज्यादा ही व्यापक हो गया है। इससे किस बात को बल मिला है, एक देश एक बाजार वाली प्रणाली को अब यहाँ पर बहुत ज्यादा बल दिया जा रहा है, जिससे किसानों को यह बताया गया कि आप कहीं भी बेच सकते हैं। साथ ही साथ सरकार कह रही है कि यहाँ पर हम बिचौलियों की भूमिका को खत्म कर रहे हैं। किसकी भूमिका खत्म कर रहे हैं? बिचौलियों की। सरकार कह रहे हैं कि हम यहाँ बिचौलियों की भूमिका खत्म कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं जब ये APMC सिस्टम चलता था उसके अंदर बिचौलिया होती थी, वह बिचौलिया सरकार भी हो सकती है, क्योंकि तो सारी व्यवस्था सरकार देख रही है यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं सरकार ने यह भी दलील दी है कि देखो जहां हम यह यहाँ पे हम यह फैसला कर रहे हैं जहां आप लोगों को एक देश एक बाजार योजना का लाभ मिलेगा, आपको APMC के कानूनों से नियमों से छूट मिलेगी, साथ ही साथ आप बिचौलियों से भी बच जाएंगे और आपकी फसल केवल लाइसेंस व्यापारी ही नहीं खरीदेगा, पूरे ऑल ओवर इंडिया में कोई भी व्यक्ति आपकी फसल खरीद सकता है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर सरकार किसानों को यह बता रही है कि किसान प्रत्यक्ष रूप से खरीदार से संपर्क स्थापित कर सकता है, जिससे बिचौलियों की भूमिका हट जाएगी। साथ ही साथ वह आपसी समझौतों के हिसाब से फसलों की कीमत को भी तय कर सकते हैं। इस प्रकार की बातें यहाँ पर की जा रही है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं सरकार की दलील है कि आपको बड़ा बाजार मिलेगा, व्यापार में व्यापकता आएगी और किसान और अधिक स्वतंत्र हो जाएंगे। तो अब समझते हैं कि APMC को लेकर के अब किसानों के क्या तर्क आ रहे हैं। तो यहाँ APMC को लेकर किसानों ने तर्क दिया है कि कहीं ना कहीं सरकार इसके तहत मंडी व्यवस्था खत्म कर रही है। जब मंडी व्यवस्था खत्म हो जाएगी तो उससे कहीं ना कहीं प्राइवेटाइजेशन बढ़ेगा। प्राइवेटाइजेशन कैसे बना, क्योंकि जो लोग हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया कहीं भी फसल बेची जा सकती है, तो इससे यह कहीं भी फसल बेचेंगे। इससे क्या हो, कोई भी व्यक्ति मनमानी दाम पे या मनमानी तरीके से फसलें खरीदेगा और अगर वह फसलें अगर किसान को लगेगा नहीं बेचना तो ऐसी स्थिति में किसान को मजबूरन में वह स्टॉक करनी पड़ेगी और सभी किसानों के पास स्टॉक करने की व्यवस्था भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं इससे क्या होगा, प्राइवेटाइजेशन बढ़ेगा। कहीं ना कहीं जो किसान है वह इस APMC व्यवस्था में अपने आप को महफूज समझते हैं। महफूज कैसे समझते हैं? APMC व्यवस्था के अंदर क्या होता है कि इनके पास एक लिमिटेड दायरा होता है, तो उनको कहीं भी जाना नहीं होता। इनको पता होता है कि हाँ हमारे को अपनी फसलें यहाँ बाजार में लेकर के आनी है, अपनी अनाज मंडी में लेकर के आनी है। वहां पर क्या होगा, वहां पर यह लाइसेंस वाले व्यापारी आएंगे और फसलें खरीद लेंगे। अब लाइसेंस वाले व्यापारियों की क्या स्थिति है? लाइसेंस वाले व्यापारी वह व्यापारी है जिनको सरकार के द्वारा मान्यता दे दी गई है कि आप इस बाजार से फसलें खरीदेंगे। लेकिन फसलें कैसे खरीदेंगे? फसलें यह केवल उन्हीं कीमतों पर खरीद सकते हैं जो कीमतें सरकार के द्वारा निर्धारित कर दी गई है। यानी कि सरकार ने जो भी एमएसपी निर्धारित कर रखा है, यह लोग उस उन्हीं दामों पर फसलें खरीदेंगे और किसान उन्हीं दामों पर बेचेंगे। तो किसान कहीं ना कहीं क्या करता है कि APMC व्यवस्था के अंदर अपने आप को संतुष्ट और सुरक्षित महसूस करता है, क्योंकि उसको यह पता है कि मैं फसल लेकर के जाऊंगा तो मेरी फसल बिकेगी जरूर। साथ ही साथ उसे यह आश्वासन होता है कि यहाँ एक निश्चित कीमत पर बिकेगी और उसको यह पता होता है कि जो खरीदने वाला व्यक्ति है वह एक जेन्युइन पर्सन है क्योंकि उसके पास लाइसेंस है तो वह खरीदेगा खरीदेगा। साथ ही साथ कहीं ना कहीं यहाँ पर डिस्प्यूट होने के मामले भी, मामलों की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है कि यहाँ डिस्प्यूट इन लोगों के बीच में देखने को नहीं मिलेगा। तो कहीं ना कहीं सरकार अपने आप को APMC व्यवस्था में ज़्यादा संतुष्ट समझते हैं, संरक्षित समझते हैं, सुरक्षित समझते हैं। किसान APMC व्यवस्था में रहना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार उनको व्यापकता दे रही है जो उन्हें पसंद नहीं आती। ठीक है, आगे की बातें समझ लेते हैं। एक देश एक बाजार वाली व्यवस्था को किसान ठुकरा रहे हैं, क्योंकि किसान यहाँ पर यह सोच रहे हैं कि वह पूरे देश में कहाँ कहाँ पर जाकर के फसलें बेचेंगे, क्योंकि किसान के पास संसाधन तो नहीं होते बहुत सारे, ना ही वह बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा होता है और ना ही वह उसको उसकी बहुत दूर दूर तक पहुंच भी नहीं होती है। तो ऐसी स्थिति में किसान कह रहे हैं कि आपने हमें यह तो दिया, हम ठीक है, हम मान रहे हैं कि दायरा बढ़ गया बाजार का, लेकिन यह हमारे किसी काम का नहीं है, क्योंकि हम उसी में ही महफूज हैं जहां पर हम अपने ही राज्य में रह करके अपनी फसलों को बेच दिया करते हैं। वह यह मानते हैं कि इसकी वजह से उनका जो समय है वह भी बचता है, उनका जो किराया लगना होता है वह भी बचता है और उनकी फसलें भी आसानी से राज्य की सीमाओं के भीतर ही बिक जाती है। तो कहीं ना कहीं सर जो किसान है वह एक APMC व्यवस्था से बाहर नहीं जाना चाहते हैं, वह इसमें बहुत ज़्यादा संतुष्ट हैं और साथ ही साथ कहीं ना कहीं वह एक देश एक बाजार की व्यवस्था को नहीं चाहते, वह चाहते हैं कि हाँ वह एक राज्य में रह करके अपने एक बाजार को ही अपनाएं। ठीक है, आगे की बात समझते हैं। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, सरकार के विचार क्या इसके ऊपर समझते हैं। सरकार अब क्या कह रही है, सरकार कह रही है कि जिस प्रकार से हमने यह जो विधेयक लाए हैं, हम यह अधिनियम लाए हैं, तो उसके तहत क्या कर सकते हैं, इसके तहत रह करके जो इसके तहत रह करके जो यह किसान है, किसान क्या कर सकते हैं, आप कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कैसे कर सकते हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वह कंपनियां क्या करेंगी, वह कंपनियां पहले ही करार करेंगी। यह जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती है यह ना फसल के बोने से पहले ही की जाती है। जब फसल बोई जानी होती है उससे पहले ही कॉन्ट्रैक्टर और किसान के बीच में समझौता हो जाता है। इस समझौते के अंदर वह अपने रेट फिक्स कर लेते हैं कि हाँ जो फसलें हैं वह बनने के बाद वह किस कीमत पर खरीदी जाएंगी, कितनी क्वालिटी क्वांटिटी में खरीदी जाएंगी, उनकी क्वालिटी क्या होती होनी चाहिए। इस प्रकार के जितने भी समझौते होते हैं यह सभी समझौते फसल को बोने से पहले ही कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत किसान और कॉन्ट्रैक्टर के बीच में कर लिए जाते हैं। यानी जो जो खरीदार है और जो किसान है उन दोनों के बीच में सभी बातों को लेकर के समझौता हो जाता है और इससे यहाँ पे चीजें फाइनल हो जाती हैं पहले से। और इससे कहीं ना कहीं अब सरकार क्या कह रही है, सरकार कह रही है कि किसानों के पास अपने खुद के खरीदार होंगे जहां पर वह खुद कीमत फिक्स कर सकते हैं और अपनी फसलों को बड़े ही आसानी से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत बेच सकते हैं। साथ ही साथ किसान उन फसलों को ही उगाएंगे जिसकी मांग बाजार में की जा रही है। ठीक है, यह दलील कहीं ना कहीं सरकार के द्वारा दी जा रही है और सरकार बता रही है कि यह उनके लिए लाभदायक होगा। इससे किसानों को अपने लिए जो खरीदार है, फसलों का खरीदार ढूंढने के लिए इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि पहले ही सभी चीज़ों को लेकर के कॉन्ट्रैक्ट हो चुका होगा और जो कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है तो ऐसी स्थिति में किसान को अपनी फसलें उसी व्यक्ति को ही बेचनी होगी। लेकिन अब समझते हैं कि किसान इसके ऊपर क्या कह रहे हैं, किसानों का तर्क क्या है। किसान कह रहे हैं कि जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती है यह उनके लिए एक शोषणकारी व्यवस्था है।
कैसी व्यवस्था है? शोषणकारी व्यवस्था है। किसान यहाँ पे यह कहते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत लगातार ही किसानों का शोषण होता है, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं वह पहले कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, सभी चीज़ें फिक्स करवा लेते हैं, बाद में जब फसल उग जाती है और कट जाती है तो ऐसी स्थिति में उसके बाद वह फसल उपज की गुणवत्ता पर उंगली उठाते हैं, प्रश्न चिन्ह लगाते हैं। साथ ही साथ कई बार तो ऐसा भी होता है कि वह फसल खरीदने तक के लिए मना भी कर देते हैं। पिछले साल का एक मामला था जो लेस के आलू वगैरह को लेकर के था, क्योंकि बताया जाता है कि लेस जो आलू इस्तेमाल करते हैं चिप्स बनाने के लिए उसके ऊपर उसका कॉपीराइट है, तो ऐसा पाया गया था कि किसान वगैरह उसको उगा रहे थे, जिसकी वजह से उसने कोर्ट में केस किया था। पर बाद में जब किसानों ने विरोध किया था तो ऐसी स्थिति में उसके बाद उसको वापस ले लिया गया था, उसको हटा दिया गया था और इन्होंने अपना केस वापस ले लिया था। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर जो किसान है वह व्यवस्था से परेशान, किसान कह रहे हैं कि यह जो विधेयक आए हैं यह हमारे शोषण के लिए आए हैं, इसके तहत हमारा शोषण और ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से हमें कोई लाभ नहीं होता है। जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं वह बाद में अपनी बातों से पलट जाते हैं, उपज की गुणवत्ता पर प्रश्न उठाते हैं और कई बार तो फसल खरीदने तक के लिए मना कर देते हैं। ऐसी स्थिति में किसान के पास उन फसलों का भंडारण करने की व्यवस्था भी नहीं होती है, क्योंकि उनके पास सभी चीज़ों के लिए लेकर के सीमित संसाधन होते हैं। तो कहीं ना कहीं किसानों को यह लग रहा है कि यह पूरी व्यवस्था उनके लिए शोषणकारी सिद्ध होने वाली है। अगली बात करते हैं एमएसपी। एमएसपी का मतलब क्या होता है? Minimum selling price. Minimum selling price का मतलब न्यूनतम समर्थक कीमत। देखो, सरकार जब जब व्यवस्था चलाती है, सरकारों ने किसान किसानों के लिए यहाँ पे यह फैसला कर रखा है कि आपकी फसल जो है वह एमएसपी पे खरीदी जाएगी। यानी कि एमएसपी का मतलब क्या है, सरकार और किसानों के बीच में पहले ही करार हो जाता है कि आप जो फसल उगाओगे उस फसल की कीमत न्यूनतम एक फिक्स कर देते हैं कि न्यूनतम कीमत इतनी ही रहेगी, आपकी फसल इससे कम कीमत पर नहीं खरीदी जाएगी। यहाँ पे क्या होता है, सरकार बीच में आ रखी है, APMC व्यवस्था है, ठीक है ना, स्टेट गवर्नमेंट सभी कानून तय कर रही है। तो यहाँ पर सरकार को, यहाँ पे जो किसान है उनको ना पूरा का पूरा आश्वासन रहता है कि भाई जो मिनिमम सेलिंग प्राइस है फिक्स कर दिए गए हैं ना, हमारी जो फसलें हैं वह उस एमएसपी पर ही बिकेंगी और उन्हें यह भी उम्मीद होती है कि हमारी फसलें पूरी तरह से बिक जाएंगी, हमारे पास नहीं बचेंगी, ठीक है। लेकिन अब यहाँ सरकार दलील क्या दे रही है, सरकार की यहाँ दलील समझते हैं। इसके ऊपर सरकार दलील यह दे रही है कि एमएसपी के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, आने वाले समय में भी एमएसपी फिक्स रहेगी और किसानों को अपनी एमएसपी पर ही फसलें बेचनी होंगी और लगातार एमएसपी की जो प्रक्रिया है वह बनी रहेगी, उसको किसी प्रकार से प्रभावित नहीं किया जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं जिस प्रकार की यह व्यवस्था चल रही है, कॉन्ट्रैक्टर बीच में आ रहे हैं, ठीक है ना, दायरा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, एक देश एक बाजार की व्यवस्था आ रही है, तो यहाँ पर अब किसान यह तर्क दे रहे हैं कि कहीं ना कहीं इन विधेयकों के तहत एमएसपी को प्रभावित किया जाएगा। और किसान मुख्य रूप से इस विधेयक को लेकर के भी परेशान है जो उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन व सुविधा विधेयक 2020 है, किस क्योंकि यह जो विधेयक है इस विधेयक के अंदर कहीं भी एमएसपी को लेकर के कोई बात नहीं की है सरकार ने। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर किसान अपने आप को सुरक्षित नहीं पा रहे हैं, वह कहीं ना कहीं डरे हुए हैं और उनको उम्मीद है कि वह जो भी फसलें उगाएंगे उन फसलों को मिनिमम सेलिंग प्राइस पे नहीं खरीदा जाएगा, जिससे कहीं ना कहीं उन्हें हानि उठानी पड़ेगी, उन्हें नुकसान होगा। और किसान आत्महत्या और किसान की जो मौतें होती हैं उसके आंकड़े हम लगातार देखते रहते हैं। वह घटनाएं लगातार ही हमें न्यूज़ चैनल के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से पता लगती रहती है। तो इस प्रकार की घटनाएं होती रहती है। तो कहीं ना कहीं किसान डरे हुए हैं कि इस प्रकार की घटनाएं बढ़ ना जाएं और उनको भारी नुकसान ना उठाना पड़े, तो वह डरे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं एमएसपी की व्यवस्था पर भी अब प्रश्न चिन्ह लग गया है कि क्या आने वाले समय में एमएसपी की व्यवस्था रहेगी या नहीं रहेगी। वहीं कहीं ना कहीं किसान यह कह रहे हैं कि जिस प्रकार की व्यवस्था है, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग आ रही है, ठीक है, लाइसेंस व्यापारी हटा रहे हैं, देश का दायरा बढ़ा रहे हैं फसल बेचने का, तो इससे कहीं ना कहीं निजीकरण को बढ़ावा मिलेगा। और जब निजीकरण की बढ़ा निजीकरण को बढ़ावा मिल जाएगा और व्यवस्था जो किसान जो पूरी पूरी फार्मिंग व्यवस्था है अगर ये प्राइवेटाइज हो जाती है तो ऐसी स्थिति में सरकार की भूमिका हट जाएगी, और सरकार की भूमिका हट गई तो जो कंपनियां होंगी वह किसानों का शोषण करेंगी, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यह बहुत सारे तर्क हैं जो लगातार किसानों को द्वारा दिए जा रहे हैं और वह लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और बाकी व्यवस्था भी कर रहे हैं। अगली बात समझते हैं व्यापार मुक्त, तो सॉरी टैक्स मुक्त। तो टैक्स मुक्ति की जो व्यवस्था है वह इन विधेयकों में कर दी गई है। दरअसल अब सरकार का तर्क क्या है वह यह समझते हैं। सरकार ने जो यह नए विधेयक लेकर के आए हैं तो सरकार यहाँ पर यह तर्क दे रही है कि नई व्यवस्था के तहत जब हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे एक देश एक बाजार को अपना रहे हैं, APMC से बाहर अपनी फसलों को बेच रहे हैं, तो यहाँ पर अब केंद्र सरकार यह कह रही है कि जो हमारे देश के किसान हैं वह अब टैक्स फ्री हो जाएंगे। ठीक है, क्योंकि क्या होता था पहले, जहां पर जब वह APMC में अपनी फसलें बेचते थे, यानी कि जो राज्य सरकार की मंडियां होती थी, जब वह वहां पर फसलें बेचने जाते थे तो ऐसी स्थिति में क्या होता था, उनकी फसलों के ऊपर कर लगाया जाता था, मंडी कर लगता था, इसके अलावा कई अन्य उपकर भी लगते थे, यह सभी राज्यों में अलग अलग लगते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता था कि किसानों को अपनी फसलें बेचने के साथ साथ ही कर भी अदा करने पड़ते थे। तो यहाँ पर अब केंद्र सरकार यह कह रही है कि जब हम एक देश एक बाजार की व्यवस्था में प्रवेश कर जाएंगे तो ऐसी स्थिति में आप जो भी फसलें बेचेंगे, आप वह फसलें डायरेक्ट आप खरीदार को बेच रहे हैं, तो जब आप वह फसलें खरीदार को बेचेंगे तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, आपकी जो व्यवस्था है यह कर मुक्त हो जाएगी, यानी कि आपका जो व्यापार हो रहा है वह पूरी तरह से कर मुक्त हो जाएगा और आपकी फसलों पर कर नहीं लगेगा, जिससे कि जो बिक्री की पूरी की पूरी धनराशि होगी वह पूरी धनराशि किसानों को प्राप्त होगी। अब यहाँ पर किसानों को तर्क क्या है, किसानों यहाँ पर किसान यहाँ टैक्स की बात किसी प्रकार से बीच में नहीं ला रहे हैं। किसान पहले लगातार टैक्स देते हुए अपनी फसलों को बेचते हुए आए हैं, तो किसानों को उस चीज़ की आदत पड़ गई है। साथ ही साथ कहीं ना कहीं जो सिक्योरिटी उन्हें मिली हुई थी राज्य सरकार के तहत, APMC के तहत, तो यह सभी किसान उसके भीतर रह करके बहुत ज़्यादा ही संतुष्ट थे। तो वह यह नहीं चाहते कि उनकी कर व्यवस्था को किसी प्रकार से प्रभावित हो या बीच में आए। वह कह रहे हैं कि हम कर दे करके भी अपने फैसले, अपनी फसलों को बेच करके खुश हैं, हमें परेशानी नहीं है, क्योंकि जो नई व्यवस्था है उसमें हमें सिक्योरिटी नहीं मिल रही है, उसमें हमें हमारी की जो सुरक्षा है वह सुरक्षा हमें सुनिश्चित नहीं हो रही है, ठीक है ना। लेकिन पुरानी व्यवस्था में हमें बेशक कर देना पड़ता था, पर हमारी जो चीजें थी, व्यवस्था थी, वह पूरी तरह से व्यापार वाणिज्य उसमें सुरक्षित रहा करता था। अगली बात कर लेते हैं, मंडी की बाध्यता नहीं है। तो जब हम बता चुके हैं कि भाई जहाँ पर APMC व्यवस्था नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट की भूमिका खत्म हो गई, सब मामले सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आ गए, एक देश एक बाजार की व्यवस्था आ गई है। तो ऐसी स्थिति में किसानों के ऊपर से मंडी की बाध्यता हट गई है, यानी कि अब किसानों को अपने राज्य के मंडी बाजारों में जाकर के फसलें बेचने के लिए वह बाध्य नहीं है, वह पूरे भारत के अंदर कहीं भी अपनी फसलें बेच सकते हैं। ई ट्रेडिंग, सरकार कह रही है कि आप पूरे भारत में कहीं भी फसलें बेचें, आप जब कहीं भी फसलें बेचेंगे तो ऐसी स्थिति में फसलों को बेचने के लिए ई ट्रेडिंग की व्यवस्था को अपनाया जाएगा। यानी कि सरकार कहीं ना कहीं यहाँ बल दे रही है ऑनलाइन व्यवस्था को। ऑनलाइन का मतलब क्या है कि भाई कहीं से भी कोई भी व्यक्ति अपनी फसलों के फसलों को खरीदने के लिए ऑर्डर दे देगा और किसान पूरे भारत में कहीं भी अपनी फसलें बेच देंगे। जिस प्रकार से हम ऑनलाइन बाकी सामान मंगाते हैं उस प्रकार से ही हम यह सामान ऑनलाइन मतलब फसलें जो हैं, उपज जो है वह किसी प्रकार से ऑनलाइन मंगाई जा सकती है और जिसपे किसी प्रकार का टैक्स इन लोगों को नहीं देना होगा। लेकिन कहीं ना कहीं जो ई ट्रेडिंग की व्यवस्था आई है उस पर सरकार की तरफ सुनते हैं, सरकार के क्या तर्क है। सरकार कह रही है किसानों के लिए अपनी फसलों को बेचना अब बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। बहुत ज़्यादा आसान क्यों हो जाएगा? क्योंकि अब किसानों को जगह जगह पर फसलें बेचने के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, जिससे उनका शुल्क और समय दोनों ही बचेंगे, उनका धन बचेगा बहुत ज़्यादा। लेकिन यह सभी जो तर्क है ये सरकार के, सरकार कह रही है कहीं ना कहीं व्यवस्था में किसानों के लिए बहुत ज़्यादा आराम हो जाएगा, किसानों को सुविधाएं मिलेंगी और किसान अपनी फसलों को आसानी से बेच सकेंगे। लेकिन अब किसानों के तर्क क्या है वह समझ लेते हैं। ई ट्रेडिंग की व्यवस्था है, ऑनलाइन व्यवस्था है, तो किसान कह रहे हैं कि देखो जी हमें तो इस प्रकार की कोई नॉलेज है ही नहीं, ना तो हमें टेक्निकल वर्ड्स आते हैं, ना ही हमें अंग्रेजी आती है ठीक से, और ना ही हम इस प्रकार की चीज़ों को जानते हैं। हम तो केवल इतना जानते हैं कि फसल को उगाओ, काटो और बाजार में जाके बेचो। यहाँ पर किसान अब यह कह रहे हैं कि जो हमारी है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, ना तो हम इन कॉन्ट्रैक्ट के जो प्रावधान होंगे, जो टर्म्स एंड कंडीशन होंगी, ना तो हम उन कॉन्ट्रैक्ट से टर्म्स एंड कंडीशन को ठीक से समझ सकते हैं और ना ही हम ई ट्रेडिंग को समझ सकते हैं, ना ही हमें ठीक से यह सभी चीज़ें सोशल मीडिया वगैरह चलाना नहीं आता है। तो ऐसी स्थिति में किसानों को यहाँ पर यह तर्क दे रहे हैं कि किसान कि हमारा इस व्यवस्था में शोषण बढ़ेगा, हमें बहुत सारी चीज़ें नहीं बताई जाएंगी और केवल केवल हमारा शोषण ही होगा, इसके अलावा कुछ और नहीं होगा। कहीं ना कहीं किसानों को यहाँ पे यह भी डर लगा हुआ है कि जो हमारी फसलों की लागत होगी वह लागत भी हमें पूरी तरह से प्राप्त होगी भी या नहीं। तो किसान यहाँ पर इन सभी बातों को लेकर के डरे हुए हैं, इसलिए वह अभी भी ई ट्रेडिंग को अपनाने के लिए, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को अपनाने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन सरकार लगातार इस बात के लिए अपने तर्क दे रही है और ई ट्रेडिंग को बढ़ावा देने की बात कह रही है। लेकिन यहाँ पर जो किसान है वह इसको लेकर के संतुष्ट नहीं है, क्योंकि वह इन सभी चीज़ों से अपरिचित है। अगली बात देख लेते हैं विवाद निवारण तंत्र को लेकर के। वैसे तो खैर पहले जो स्टेट गवर्नमेंट का मामला हुआ करता था तो उसके तहत विवाद निवारण तंत्र जो था वह विवादों के उठने का मामला बहुत ही कम देखा जाता था, क्योंकि सारी व्यवस्थाएं जो थी वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर ही निपटा ली जाती थी, क्योंकि व्यवस्था पूरी पूरी एपसी APMC के तहत चल रही थी। लेकिन अब क्या हो गया है, एक अब एक नई व्यवस्था ला दी गई है।
पहले क्या होता था कि पहले जब भी कभी भी किसानों और खरीदारों के बीच में विवाद उठता था तो विवाद की स्थिति में किसान दीवानी न्यायालय जाते थे और दीवान दीवानी न्यायालय जा जाकर अपनी वह याचिका लगाते थे और बाद में क्या होता था कि उनके फैसलों की सुनवाई की जाती थी और उसके बाद जो भी फैसला होता था, जो भी उनके लिए सहायता हो सकती थी, वह सरकार द्वारा की जाती थी। अब केंद्र सरकार ने क्या कर दिया, व्यवस्था पूरी की पूरी पलट दी। सरकार ने कह दिया है कि अब जो आपका विवाद निवारण तंत्र होगा वह दीवानी न्यायालय नहीं होगा, बल्कि अब वह एसडीएम हो जाएगा। यानी कि अब किसानों को अपने विवाद को निपटाने के लिए दीवानी न्यायालय जाने से मना कर दिया गया। उन्हें कह दिया गया कि आपके क्षेत्र का जो एसडीएम होगा, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, आपको उसके पास जाना है अपना विवाद लेकर के, और आपके जो विवाद है वह एसडीएम के पास से निपटाया जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो दायरा था वह दायरा यहाँ पर विवाद निवारण तंत्र को लेकर के अब सिकुड़ गया है, छोटा हो गया है। तो किसान यहाँ पर जो सरकार है, यहाँ सरकार की दलील सुनने के बाद सरकार दलील दे रही है कि जो एसडीएम है वहां पर जाकर के किसानों के जो मामले हैं वह बहुत ही आसानी से सुलझाए जा सकेंगे। किसानों को बार बार अपना समय बर्बाद करने नहीं जाना पड़ेगा, बार बार तारीखों पर हाजिर नहीं होना पड़ेगा और वह एसडीएम के पास जाकर के इन मामलों की सुनवाई आसानी से करवा सकेंगे। लेकिन अब किसानों का तर्क क्या है, किसान यहाँ पे कहीं ना कहीं मामले मान रहे हैं कि उनका जो मामला था, जो दायरा था, न्यायिक दायरा था, वह न्यायिक दायरा अब बहुत ज़्यादा सिकुड़ गया है, कहीं ना कहीं उनका स्तर गिर गया है और उनको दीवानी न्यायालय जाने के लिए भी मना कर दिया गया है, उनको एसडीएम तक ही सीमित कर दिया गया, जिसके तहत वह यह मान रहे हैं कि यह जो नई व्यवस्था है ये पूरी की पूरी तरह शोषणकारी होने वाली है। उन्हें कहीं ना कहीं यह उम्मीद है कि अब उन्हें न्याय जो मिला करता था वह न्यायालय, वह न्याय अब ठीक प्रकार से नहीं मिलेगा और उनके दीवानी न्यायालय जाने के अधिकार को भी छीन लिया है। कहीं ना कहीं वह इस बात से भी बहुत ज़्यादा नाराज है। अगली बात है प्राइवेटाइजेशन को लेकर। देखो भाई, यहाँ क्या हो रहा है, पूरे देश के अंदर से APMC की व्यवस्था को हटा दिया गया है, पूरे देश को ही बाजार बना दिया गया है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं उम्मीद यही लग रही है कि यह जो नई व्यवस्था है, इस नई व्यवस्था में प्राइवेटाइजेशन बढ़ जाएगा। प्राइवेटाइजेशन के बीच में क्या होगा, जो कंपनियां होंगी, जो व्यापारी होंगे, वह प्रत्यक्ष रूप से किसानों से संपर्क स्थापित करेंगे या किसानों से वह अपनी पसंद की फसलें रेट निर्धारित करके उगवाया करेंगे। ठीक है, इस प्रकार की व्यवस्था होने की उम्मीद की जा रही है, जिससे क्या हो रहा है, प्राइवेटाइजेशन बढ़ने की पूरी पूरी संभावना हो गई है। लगातार हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारे क्षेत्रों के अंदर प्राइवेटाइजेशन को अपनाया जा रहा है। ठीक उसी प्रकार से अब यहाँ भी उम्मीद की जा रही है कि यह तो कृषि व्यवस्था के अंदर भी प्राइवेटाइजेशन को अपना रहे हैं और यह प्राइवेटाइजेशन बहुत ज़्यादा ही नुकसानदेह किसानों के लिए होने वाला है। यह किसान पूरी तरह से उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर। तो प्राइवेटाइजेशन जैसे कि हमने देखा है कि हमारे देश कैसा, हमारा देश लोकतांत्रिक है, मिश्रित अर्थव्यवस्था चल रही है और यह जो क्षेत्र है जैसे कि किसान कृषि क्षेत्र हो गया, रेल क्षेत्र हो गया, यह कहीं ना कहीं सरकार के तहत रहने चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, इसका प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, जिससे कहीं ना कहीं किसानों के शोषण होने की उम्मीद बढ़ रही है। किसानों को लग रहा है कि शोषण होगा और इस व्यवस्था से उनको बिल्कुल भी लाभ नहीं होगा।
अगली बात कर लेते हैं आवश्यक वस्तु को लेकर के, यह है आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक को लेकर के है। अब सरकार ने क्या कर दिया है, बहुत सारी जो हमारी आवश्यक वस्तुएं पहले हुआ करती थी, जैसे कि अनाज, तिलहन, दलहन, तेल इत्यादि जो हमारी आवश्यक वस्तुएं थी, उन सभी आवश्यक वस्तुओं को अब क्या करा है सरकार ने, आवश्यक वस्तुओं की सूची से ही हटा दिया गया है। जिससे क्या हो गया है कि अब उसके ऊपर से स्टॉक लिमिट हट गई है, यानी कि पहले जो लिमिट हुआ करती थी आवश्यक वस्तुओं को स्टॉक करने की, वह अब पूरी तरह से हटा दी गई है। अब कोई भी व्यक्ति पूरे देश के अंदर कहीं भी वस्तुओं को किसी भी मात्रा में स्टॉक कर सकता है। यह एक नई व्यवस्था ही है। पहले क्या हुआ करता था, पहले जब यह स्टॉक वाली व्यवस्था थी तो सरकार इसको इसलिए करती थी ताकि बाजार के अंदर वस्तुओं की जो आपूर्ति है उस आपूर्ति का संतुलन मांग के साथ बनाया जा सके, जिससे कि वस्तुओं की जो कीमतें हैं वह कीमतें फिक्स रहें, संतुलित रहें और कीमतों में ज्यादा उतार चढ़ाव ना देखा जाए। लेकिन जिस प्रकार से अब यह स्टॉक लिमिट हटा, हटा दी गई है, तो यहाँ क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं अब यह उम्मीद की जा रही है कि इससे मांग और पूर्ति बहुत ज़्यादा अर्थव्यवस्था में प्रभावित रहेगी, क्योंकि अब जो निजी क्षेत्र हैं, जो कंपनियां हैं, वह इन चीज़ों को ज़रूरत से ज़्यादा स्टॉक कर लेंगी। और केवल यह बताया जा रहा है कि केवल विशेष परिस्थितियों में, जैसे कि आपातकाल, महामारी ऐसी स्थितियों के अंदर ही इन वस्तुओं की जो लिमिट है वह स्टॉक की निर्धारित की जा सकती है, अन्यथा इनके ऊपर से पूरी तरह से स्टॉक लिमिट सरकार के द्वारा हटा दी गई है, जो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गलत कदम सरकार द्वारा माना जा रहा है। सरकार यहाँ बता रही है कि स्टॉक लिमिट हटाने से कहीं ना कहीं व्यापार के अंदर, बाजार के अंदर सुगमता आएगी, सरलता आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं किसान इस बात से बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं और कहीं ना कहीं जो हमारी अर्थव्यवस्था का जो सर्कल है मांग और पूर्ति वाला, उसके पूरी तरह से प्रभावित होने की यहाँ उम्मीद की जाने लगी है। लाइसेंस व्यापारियों की भूमिका देखो क्या हुआ करता था, बता चुका हूँ मैं कि APMC जो मार्केट हुआ करती थी उसमें लाइसेंस व्यापारी ही किसानों से फसलें खरीदा करते थे, इसके अलावा बाकी लोगों को वहां से फसलें खरीदने का अधिकार नहीं था। तो लाइसेंस व्यापारियों की वजह से क्या होता था, सरकार गारंटी देती थी कि यह जो बायर है यह एक जेन्युइन बायर है, यह आपकी चीज़ों को बहुत अच्छे से और निर्धारित रकमों पर खरीद लेगा। लेकिन जिस प्रकार से यहाँ परिवर्तन देखा जा रहा है, लाइसेंस व्यापारियों की जो यह उनको हटा दिया गया पूरी तरह से, तो सरकार कहीं ना कहीं जो किसान है वह बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि यहाँ अब किसानों को सरकार की ओर से सुरक्षा की जो उम्मीद थी, यह सुरक्षा वाली उम्मीद अब नहीं दिखाई दे रही है, जिसके तहत उनको ऐसा लग रहा है कि वह अब सरकारी संरक्षण से बाहर आ गए हैं और वह आत्मनिर्भर हो गए हैं। तो इसकी वजह से उन्हें जो दाम थे, उनकी उनकी जो कीमतें हुआ करती थी, उसके ऊपर उनको खतरा मंडराता हुआ दिख रहा है। इसका एक नुकसान और देखने को मिल रहा है, यह है राज्य सरकारों की आय में कमी दिख रही है। देखो पहले क्या हुआ करता था, जब APMC बाजार चला करता था तो यह पूरा पूरा स्टेट गवर्नमेंट के तहत रहा करता था, जहां पर स्टेट गवर्नमेंट फसलों के ऊपर से विभिन्न प्रकार के कर लिया करती थी, जिससे कहीं ना कहीं राज्य सरकारों की आय का एक बड़ा हिस्सा प्राप्त होता था और राज्य सरकारें उन उस धन को कहीं ना कहीं निर्माण कार्यों में और विकास कार्यों में खर्च किया करती थी। तो कहीं ना कहीं जो ये नए विधेयक आए हैं, नए कानून आए हैं, इससे अब जो राज्य सरकारें हैं बहुत ज़्यादा वो भी नाराज़ हैं। हमने एक चीज़ देखी है अभी संसद के अंदर कि सदन के अंदर जो खाद्य मंत्री थी केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री थी हरसिमरत कौर बादल, तो उनका संबंध वैसे पंजाब से है, तो उन्होंने इन विधेयकों के विरोध में ही इस्तीफा दे दिया था। और अब शिरोमणि अकाली दल ने भी, भारतीय जनता पार्टी का जो एनडीए गठबंधन था शिरोमणि अकाली दल, अब इस गठबंधन से भी बाहर आ गया, उसने इस गठबंधन को पूरी तरह से छोड़ दिया। तो क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं राज्य सरकार की आय बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रही है, इसकी वजह से बहुत सारी जो राज्य सरकारें हैं वह भी इन किसान विधेयकों का विरोध लगातार कर रही हैं, क्योंकि उन्हें भी इससे बड़ा नुकसान झेलने की उम्मीद दिख रही है। ठीक है ना। बिचौलिए की भूमिका हम बात कर चुके हैं कि सरकार ने यहाँ उम्मीद जताई है कि बिचौलियों की भूमिका खत्म हो जाएगी, जिससे कहीं ना कहीं इन लोगों को, किसानों का फायदा होने वाला है। तो यह सभी जो महत्वपूर्ण बातें हैं, यह किसान विधेयकों से जुड़ी हुई बातें हैं। तो आज की क्लास में हमने उन सभी बातों को जाना जिनको लेकर के लगातार हमारे देश में किसान विरोध कर रहे हैं। जहां एक और सरकार अपने तर्क दे रही है इन विधेयकों के ऊपर, वहीं दूसरी ओर यह सभी किसान भी अपने तर्कों के साथ धरना प्रदर्शनों, रेल बंदी पर अड़े हुए हैं और यह पूरी तरह से सरकार को, सरकार तक अपनी मांग पहुंचाना चाह रहे हैं। बाकी देखते हैं कि अब यह जो आंदोलन है यह क्या रुख लेता है और जो व्यवस्था है वह कहां तक पहुंचती है। आज की क्लास के लिए केवल इतना ही, बाकी अब फिर मिलते हैं कल पॉलिटी की नई क्लास में कुछ नए टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए हम विदा चाहते हैं। आप यह वीडियो देखें और बाकी इस वीडियो को लाइक करें, बाकी लोगों तक पहुंचाएं। And thank you so much for watching this video.